ये हम लोगों का आज का 17 अगस्त का मार्केट है। मार्केट ने 11 बजे के बाद एक शार्प फॉल दिखाया, लेकिन हम लोगों ने अर्ली मॉर्निंग पे मार्केट को ट्रेड करने का प्लान किया। अगर हम लोग यहाँ पे मार्केट को 9:30 तक रखते हैं तो आपको यहाँ पे दिखेगा कि जब मार्केट ये लेवल के आसपास में ट्रेड कर रहा था आज 17 अगस्त को, तो यहाँ पे आप क्या प्लान करते। मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकडाउन भी दिया। मे बी यहाँ पे काफी सारे लोगों ने शॉर्ट पोजीशन इनिशिएट कर दिया। क्या आपने भी मार्केट को अर्ली मॉर्निंग पे ही शॉर्ट कर दिया, ये देखते हुए कि मार्केट ने रेंज का ब्रेकडाउन दे दिया? लेकिन जरा एक मिनट, क्या आपका स्टॉप लॉस सही आ रहा था? अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ऑलमोस्ट 170 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस आ रहा था ना। इसका मतलब ह्यूज स्टॉप लॉस के कारण आपने स्ट्रेट को नहीं लिया होगा, राइट? मैंने भी यही डिसीजन किया, मैंने स्ट्रेट को नहीं लिया बिकॉज यहाँ पे स्टॉप लॉस ज्यादा आ रहा था हम लोगों का। उसके बाद हम लोगों ने कैसे काम किया, अगर आप यहाँ पे देखेंगे नौ बजकर पंद्रह मिनट के कैंडल को, तो इस कैंडल में हम लोगों को मोर बायर देन सेलर दिखा है। मतलब बायर ने मार्केट को ऊपर की तरफ में पुश किया। लेकिन जरा एक मिनट, अगर सच में मार्केट में बायर थे तो ये क्या चीज था, मार्केट ने फॉल क्यों किया? एंड फॉल करने के बाद में मार्केट सडनली कैसे ऊपर चला गया लोगों के स्टॉप लॉस को हिट करने के लिए? इसका मतलब जो बायर्स यहाँ पे क्वांटिटी ऐड किए थे वो दोबारा से यहाँ पे मार्केट में री एंटर करना चाहते थे बाइंग के लिए। हम लोगों ने मार्केट में आज किस तरीके से प्लान किया, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। बहुत स्मार्ट मार्केट था। देखिए मार्केट बन जाने के बाद में हो सकता है आप लोगों को थोड़ा ईजी लगता हो, लेकिन Live Market में ना उतना ही ज्यादा हमें डिफिकल्ट लगता है काम करने में। हमें दिखता है कि मार्केट यहाँ पे शार्प फॉल दिया, लेकिन सर ये चार्ट हम लोगों का बन चुका है। अभी अगर आप देखेंगे अभी टाइम हो रहा है 2:21 पीएम, हमें दिख रहा है कि मार्केट ने यहाँ पे शार्प फॉल दिया। कितना अच्छा होता ना, काश हम लोग यहाँ पे एंटर कर जाते, काश हम लोग यहाँ पे शॉर्ट पोजीशन ले लेते। तो क्या आप यहाँ पे सही में शॉर्ट पोजीशन लेते? आप बाइंग भी तो कर सकते थे ना। तो चार्ट बन जाने के बाद में समझना ईजी होता है, लेकिन Live Market में उतना ही डिफिकल्ट होता है। मैंने भी मार्केट में बहुत स्मार्ट तरीके से आज प्ले आउट किया एंड जो क्वांटिटी मैनेजमेंट था ना मेरा, बहुत अमेजिंग लेवल का था। हम लोगों ने कंटिन्यूसली यहाँ पे 5 डेज प्रॉफिट किया है। सारा क्रेडिट जाता है फ्यूचर के कॉन्ट्रैक्ट को, क्योंकि वो बहुत ज्यादा स्टेबल था। एंड 5 डेज का मैंने आप लोगों को समरी भी दिखाया है, कितना क्या चार्जेस है, ए टू जेड आप देख लीजिएगा। एंड इससे आप ये समझ जाएंगे कि एक बिगिनर्स कितना प्रॉफिट कर सकता है जिसके पास कम क्वांटिटी है। वैसे तो मैंने फ्यूचर में काम किया, लेकिन अब मैं आने वाले टाइम में ऑप्शन में काम करने वाला हूँ। वीडियो को काफी ध्यान से देखिएगा। मार्केट बहुत ज्यादा स्मार्ट है, अगर आप स्मार्ट नहीं बनेंगे तो आप हमेशा पीछे चले जाएंगे। गुड मॉर्निंग एवरीवन, एक और नया दिन एंड एक और नई एनालिसिस। आज हम लोगों की live trading सीरीज का फिफ्थ डे है। एक्चुअली कल फिफ्थ डे नहीं था, आज फिफ्थ डे है। कल फोर्थ डे था तो उसको मैंने गलती से फिफ्थ डे बोल दिया था। सो मार्केट ने यहाँ पे एक फ्लैट ओपनिंग दिया है, ट्रेड कर रहा है समवेयर अराउंड 43,951 के आसपास में। एंड यहाँ पे थोड़ा बहुत हम लोगों को बाइंग साइड का कैंडल शो हो रहा है, राइट। एंड प्रीवियस ट्रेड में हम लोगों ने समवेयर अराउंड ये लेवल के आसपास में अपने ट्रेड को स्क्वायर ऑफ कर दिया, क्योंकि यहाँ पे बहुत एक लॉजिकल पॉइंट था। अगर मैं होल्ड कर लेता, हो सकता था कि मार्केट थोड़ा बहुत नीचे आता, देन अगेन जब मार्केट ऊपर गया ना तो यहाँ पे देखिए सस्टेन नहीं हो पाया, मतलब ओवरऑल मार्केट यहाँ पे हम लोगों को पूरा ट्रैप में फंसवा देता। इसीलिए हमेशा लॉजिकल पॉइंट पे ही निकलने का कोशिश कीजिएगा। छोटा प्रॉफिट बनाइए लेकिन हमेशा प्रॉफिट बनाते रहिएगा।
बड़े प्रॉफिट के लिए बैठे रहेंगे, हो सकता है आपका टारगेट को अचीव ना करे, उससे पहले मार्केट कुछ ऐसा मूव कर दे कि आप पैसा ना बना पाए, ठीक है। सो स्टिल अभी हम लोग वेट करेंगे। वैसे थोड़ा बहुत यहाँ पे एक छोटा सा रेंज टाइप का ही फॉर्मेशन अगर आप देखेंगे तो ये देखिए, है ना, एक छोटा सा रेंज टाइप का ही फॉर्मेशन में है फिलहाल अभी। तो ड्राइव होने के लिए थोड़ा बहुत हम लोग यहाँ पे छोड़ देंगे, ठीक है। ड्राइव होने दीजिए मार्केट को, उसके बाद ही हम लोग जो है फिर कुछ प्लान करेंगे, ओके। वैसे जो स्ट्रक्चर है ना, काफ़ी अच्छा स्ट्रक्चर बना हुआ है मार्केट का। अगर हमें अच्छा ट्रेड मिल जाए ना तो मे बी सही प्रॉफिट हम लोगों को हो सकता है, लेकिन ध्यान रखना है एक्सपायरी भी है। वेट करेंगे, आप लोग मार्केट को ऑब्जर्व कीजिए, कुछ भी पैटर्न या फिर कुछ भी मोशन अगर मार्केट क्रिएट करता है उसके बाद ही हम लोग कोई प्लान करेंगे, ठीक है। उससे पहले हम लोग कुछ नहीं करने वाले हैं। वेट करेंगे, अपडेट करता हूँ मैं आप लोगों को। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। Thank you so much. Friends ध्यान दीजिएगा, टाइम हो रहा है 9:38। मार्केट ने इस रेंज को ब्रेकडाउन देने का ट्राई किया, बट मैंने यहाँ पे कोई भी एक्टिविटी लेना सही नहीं समझा, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे सेलिंग के लिए प्लान करूँगा ना, सेलिंग के लिए प्लान करने से पहले अगर आप देखेंगे तो एसएल बिल्कुल भी आपका नहीं आएगा, ठीक है। भले ही आपको टारगेट दे मार्केट ना दे वो अलग बात है, नीचे के लेवल पे सपोर्ट है तो इतना टारगेट ले सकते हैं आप, लेकिन इतना स्टॉप लॉस नहीं ले सकते हैं, ठीक है। इसीलिए अभी फिलहाल मैं यहाँ पे वेट करूंगा, कोई वैलिड प्रॉपर सेटअप जब तक ना मिले तब तक आप मार्केट में यहाँ पे कोई भी एक्टिविटी नहीं ले सकते हैं, ठीक है ना। सो इसीलिए पहले हमें वेट करना है, सेटअप का बनने दीजिए। सेटअप का बनना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सेटअप बनेगा नहीं आप काम नहीं कर पाएंगे मार्केट में। सो वॉच करेंगे मार्केट को भी फिलहाल हम लोग, ठीक है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे सो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, टाइम हो रहा है 9:46। मार्केट यहाँ पे देखिए रेंज में ही ड्राइव करने के मूड में है। अगर मार्केट रेंज में दोबारा से सस्टेन कर रहे हैं ना, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ किया है ना, तो इस ट्रेंड लाइन को कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत मार्केट सपोर्ट ले रहा है, राइट। सपोर्ट लेके थोड़ा बहुत ऊपर साइड का भी मार्केट मूवमेंट दे सकता है, फिर ऊपर में रिजेक्शन एरियाज भी है। सो यहाँ पे अगर हम लोग वैसे बाइंग का प्लानिंग करते हैं, बाइंग के प्लानिंग के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे देखना पड़ेगा कि हम लोगों का स्टॉप लॉस कितना आएगा। एक सही स्टॉप लॉस का पालन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वरना मार्केट में आप काम नहीं कर पाएंगे ऐसे करके। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है ना, एक्चुअली स्ट्रगल मोड एक्टिवेट हो रहा है। स्ट्रगल मोड क्या चीज़ है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे हम लोग कुछ क्वांटिटी ऐड करने का प्लानिंग करेंगे, ओनली 15 ले 15 ही लेते हैं अभी, क्योंकि कंफर्म नहीं हूँ मैं इस ट्रेड में उतना ज़्यादा। हाँ, एक छोटा सा व्यू है कि ऊपर साइड में मार्केट जाने की प्रोबेबिलिटी है, एंड यहाँ पे ना थोड़ा बहुत कैंडल्स भी डिसीजन प्लान करने के मूड में है, ठीक है। 15 ही ले रहे हैं। हर दिन वैसे मैं 2 लॉट ले रहा हूँ, लेकिन अभी मैंने 1 लॉट के ही साथ में काम किया है। लेकिन यहाँ पे ऊपर के साइड में ना स्पेस देखिए ट्रेडर्स बहुत ज़्यादा नहीं है, बस वही दिक्कत है। ऊपर के साइड में मैक्सिमम स्पेस इतना ही है। वैसे अगर देखिए जाने के अगर मैं बोलूँ तो जितना ऊपर मार्केट जा सकता है, लेकिन एक लॉजिकल पॉइंट हम लोगों का होना चाहिए निकलने का, ठीक है। सबसे पहले हम लोगों का यहाँ पे होगा स्टॉप लॉस कि आपका स्टॉप लॉस किस लेवल के आसपास में आएगा। वैसे 100 कुछ प्रॉफिट चल रहा था, अभी कुछ लॉसेस में आ चुके हैं। स्टॉप लॉस हम लोग देंगे forty three eight fifty nine sixty, हाँ ये लेवल के आसपास में अगर हम लोग स्टॉप लॉस देते हैं तो देखिए स्टॉप लॉस कितना पॉइंट का आ रहा है हम लोगों का 65 पॉइंट, तो प्रॉफिट भी शायद इतना ही लेना सही रहेगा, ठीक है। अभी देखते हैं मार्केट को थोड़ा बहुत ऊपर जाने देंगे, उसके बाद ही कुछ प्लान करते हैं, ठीक है। देखिए कभी-कभी आपको ये चीज़ें समझनी ज़रूरी होती है, कब मार्केट का स्पेस है एंड कब मार्केट का स्पेस नहीं है। अभी जो है मार्केट थोड़ा सा थका हुआ है, अगर आप देखेंगे तो क्लियरली हमें ये शो हो रहा है कि जिस लेवल के आसपास में मार्केट है ना, वहाँ पे मार्केट थोड़ा बहुत ना साइलेंटली बिहेव कर सकता है। लेकिन ये जो फॉर्मेशन मार्केट ने डेवलप किया है ना ट्रेडर्स, ये फॉर्मेशन का ब्रेकडाउन दिया मार्केट ने, है ना। लोगों ने शॉर्ट किया, लोगों के एसएल को हिट किया मार्केट ने, मार्केट ऊपर गया, मार्केट इसी ट्रेंड लाइन पे टच होकर अब दोबारा से ऊपर जा रहा है। मतलब मार्केट पूरा स्ट्रगल कर रहा है यहाँ पे, मार्केट फॉल नहीं किया। इसका मतलब इससे क्या समझ में आ रहा है, मार्केट का मूड क्या है? मार्केट का मूड है थोड़ा बहुत ऊपर के साइड में ही रहने के लिए। इसीलिए मैंने यहाँ पे एक बाइंग का एक छोटा सा ट्रेड ओनली बहुत कम क्वांटिटी के साथ में मैंने लिया है, ठीक है। हर दिन दो लॉट में लेता हूँ, अभी एक ही लॉट मैंने लिया। वैसे देखिए पहले तो 25 का लॉट था, अभी 15 का हो चुका है, तो उस हिसाब से हम लोगों को जो है प्रॉफिट वगैरह देखने को मिलता है। वेट करेंगे, ठीक है। अपने एसएल को अगर ट्रेल वगैरह करना है तो फिर वो डिसीजन प्लान करेंगे। अगर मार्केट में जो पैटर्न चेंज हुआ, ठीक है ना, अगर पैटर्न थोड़ा बहुत चेंज हुआ तो हम लोग भी उसी मोशन में ही एक डिसीजन प्लान करके अपने ट्रेड को स्क्वायर ऑफ कर देंगे। फिर तब तक के लिए हम लोग वेट करेंगे। अपडेट करता हूँ मैं आप लोगों को, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, टाइम हो रहा है 9:56, थोड़ा बहुत ना यहाँ पे नेगेटिविटी शो हो रहा है, लेकिन ध्यान रखना पड़ेगा। अगर इस ट्रेंड लाइन को दोबारा से देखिए मार्केट सपोर्ट लेने के लिए आया हुआ है, अगर सपोर्ट नहीं लिया ना तो मे बी मार्केट अपना पैटर्न चेंज करके हम लोगों को एसएल तक बहुत इजीली आ जाएगा। हर एक ट्रेडिंग डे सेम नहीं होता है, किसी दिन आपको मुनाफा देगा मार्केट, लेकिन किसी किसी डे जब मार्केट नहीं चलना चाहेगा ना, उस टाइम आप मार्केट से ज़बरदस्ती नहीं ले सकते हैं, ठीक है। अगर सपोर्ट लिया इस ट्रेंड लाइन पे जो मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया, इसको मैं थोड़ा सा इंक्रीज कर देता हूँ एंड यहाँ पे हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है ना। अगर सपोर्ट लिया तो अच्छी बात है, बायर्स दोबारा से मार्केट में एग्रेसिवली एक्टिवेट होने की प्रोबेबिलिटी है। अगर सपोर्ट नहीं लिया, ठीक है ना, अगर सपोर्ट नहीं लेता है तो फिर मे बी थोड़ा बहुत और भी पैटर्न मार्केट अपना चेंज कर सकता है। सो ध्यान रखना पड़ेगा हम लोगों को। देखते हैं थोड़ा बहुत देखिए बाइंग एक्टिविटी देखने को तो मिल रही है हम लोगों को, लेकिन और भी एविडेंस मार्केट को देना पड़ेगा पहले, उसके बाद ही कुछ प्लान होगा। यहाँ पे देखिए थोड़ा बहुत तो दिख रहा है कि हाँ चलिए बायर्स अपना देखिए क्वांटिटी ऐड कर रहे हैं। देखिए लाइव में यही चीज़ को देखना, बाइंग बाइंग हो रही है ना, ये देखिए बाइंग यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ पे क्वांटिटी ले रहे हैं। कौन ले रहे हैं? बायर्स। बायर्स क्वांटिटी लेना चाह रहे हैं। अगर बायर्स विन कर गए, ऊपर लेके चले गए फिर तो फिर ठीक है, मार्केट में टारगेट हम लोगों का इजीली यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा। एंड अगर ये बायर्स विन नहीं कर पाए, अगर सेलर्स विन कर गए, तो फिर सर एसएल चला जाएगा हम लोगों का। क्वांटिटी कम लिया है मैंने, इसका रीज़न है क्योंकि हम लोग कंटिन्यूसली प्रॉफिट कर रहे हैं विदाउट एनी लॉस। अगर आप देखेंगे तीन चार दिन पाँच दिन में जो भी किया मैंने, कंटिन्यूसली मैंने प्रॉफिट किया, एक भी डे लॉस नहीं किया है ना। तो इसीलिए अगर आपको दिखे कि नहीं आज लॉस का डे हो सकता है तो क्वांटिटी कम रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। वेट करेंगे, अपडेट करता हूँ मैं आप लोगों को। थोड़ा सा यहाँ पे एक काम करते हैं, ऑप्शन का भी एक लॉट हम लोग एड ऑन करते हैं फोर्टी थ्री नाइन हंड्रेड का, ठीक है ना। देखे तो लग रहा है कि सपोर्ट ले रहा है। चलिए फोर्टी थ्री नाइन हंड्रेड का कॉल ऑप्शन यहाँ पे हम लोग एड ऑन करेंगे। प्राइस कितना चल रहा है? वन ट्वेंटी फाइव के आसपास में। चलिए वैसे थोड़ा सा लेट कर दिया मैंने, ठीक है कोई बात नहीं। अब हम लोगों को धीरे धीरे ऑप्शन में भी आना है, ऐसा नहीं कि फ्यूचर कोई साथ में लेके चलना है। ठीक है, मैंने वन वीक तक आपको फ्यूचर का भी स्टेबिलिटी दिखाया, लेकिन फ्यूचर सब लोग अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, बहुत ज़्यादा सेफ हो गया फ्यूचर। तो ऑप्शन में हम लोगों के पास में क्या क्या एक्टिविटीज हो सकती है Live Market के दौरान में, कैसा इमोशन आएगा मेरे साथ में, वो भी हम लोग देखेंगे, लेकिन कम क्वान्टिटी में, ठीक है ना। सो, यहाँ पे हम लोग ऑप्शन का जो कॉन्ट्रैक्ट हम लोगों ने लिया था, इसको सबसे पहले हम लोग बुक कर लेंगे। देखते हैं कितना हम लोगों का प्रॉफिट हो रहा है एक लॉट में। चलिए इसको मैंने स्क्वायर ऑफ कर दिया एंड फ्यूचर के भी कॉन्ट्रैक्ट को स्क्वायर ऑफ करेंगे बिकॉज रेजिस्टेंस वाले एरिया के आसपास में और भी ऊपर मार्केट जा सकता है, बट कोई दिक्कत नहीं है सर। चलिए सो यहाँ पे हम लोगों ने एक लॉजिकल जगह में स्क्वायर ऑफ कर दिया, ठीक है। यहाँ पे टोटल प्रॉफिट हम लोगों ने बुक किया है कुछ समवेयर अराउंड फोर्टीन हंड्रेड के आसपास में। ऑर्डर बुक में अगर आप देखेंगे, वैसे तो ऑप्शन में हम लोगों का बहुत कम मार्जिन लगता है, लेकिन अगर आप प्रॉफिट देखेंगे ना तो ये देखिए फोर सेवेंटी सेवन, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा। हम लोग ऑप्शन को भी यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हैं ट्रेडर्स। सो कैसा लगा आप लोगों को आज का ये ट्रेड, कमेंट करके जरूर बताइएगा। यहाँ पे हो सकता है कि मार्केट और ज़्यादा ऊपर जाए, बट कोई दिक्कत नहीं, एक लॉजिकल जगह में स्क्वायर ऑफ करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वरना मार्केट में ना आप सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। देखिए मार्केट में क्या है ना, सर्वाइव करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम लोगों ने टोटल फाइव डेज ट्रेडिंग कर लिया, ठीक है ना। फाइव डेज में अगर आप देखेंगे विदाउट एनी लॉस अभी भी हम लोग हैं मार्केट में। उसका सारा क्रेडिट जाता है हम लोगों को फ्यूचर के कॉन्ट्रैक्ट को। अगर आप यहाँ पे समरी देखेंगे तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा, दस तारीख से सत्रह तारीख तक, ठीक है ना। दस तारीख से हम लोगों ने स्टार्ट किया है ना, तो आज का जो हम लोगों का प्रॉफिट है वो तो काउंट नहीं होगा हम लोगों का। फोर्टीन हंड्रेड का आज का प्रॉफिट है हम लोगों का। एंड यहाँ पे फ्यूचर एंड ऑप्शन में अगर आप देखेंगे तो ये देखिए है ना, एक दो तीन चार, फोर डेज हम लोगों ने यहाँ पे काम किया एंड आज का मिला के फाइव डेज, मतलब एक वीक हम लोगों का कंप्लीट हो गया, जिसमें देखिए चार्जेस तो बहुत ज़्यादा ही है वैसे तो, लेकिन फिर भी ट्रेडर्स ये नौ हज़ार का प्रॉफिट, ठीक है ना, वैसे तो नेट रियलाइज ये वाला मानेंगे हम लोग, लेकिन फिर भी अगर हम लोग रफली कैलकुलेट करें तो नौ हज़ार एंड यहाँ पे जो हम लोगों के पास में है तेरह सौ अठहत्तर अराउंड अगर हम लोग मानेंगे ऐसे स्टेबल तरीके से तो महीने में ऑलमोस्ट पैंतालीस हजार तक के आसपास का प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, ठीक है ना, अगर आप मार्केट में सही से काम करेंगे तो। लेकिन वही है कि फ्यूचर में ना थोड़ा बहुत यहाँ पे चार्जेस वगैरह लग जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग ऑप्शन में काम करेंगे। ऑप्शन में ना मुझे बहुत अच्छा लगा ये चीज़ देख के, अगर हम लोग चार पांच लॉट भी ले लेते ना तो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमा लेते हैं हम लोग, राइट। मतलब अगर हम लोग ऑप्शन में एक लाख रुपए से काम करें तो डेली बेसिस पे दस बीस हजार तो बहुत इजीली हम लोगों का आ जाएगा, राइट। मतलब महीने के तीन चार लाख रुपए तो बहुत इजीली आ जाएंगे, इसीलिए ऑप्शन तो बहुत ज्यादा बेस्ट है। लेकिन ट्रेडर्स ये रियलिटी नहीं है, मेरी बातों को यकीन कीजिए। मैंने फ्यूचर का कॉन्ट्रैक्ट आपको इसीलिए ये पूरा वीक दिखाया क्योंकि ये मार्केट के हिसाब से बहुत ज़्यादा स्टेबल है। मैंने जो अभी आपसे पॉइंट कहा वो वैलिड चीज़ नहीं है। तीन चार लाख पाँच लाख रुपए कमाने के लिए बहुत बड़ा जिगरा भी चाहिए आपके लिए एंड बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस भी चाहिए मार्केट में। अगर आप बिगिनर्स हैं ना तो एटलीस्ट मैंने जितना पैसा यहाँ पे कमाया ना, इसमें से हम लोगों का आज वाला भी ऐड होगा तो इतना ही पैसा आप कमा सकते हैं। फिर आपको धीरे धीरे प्रोग्रेस करना है, आपको यहाँ पे नौ हज़ार से फिर धीरे धीरे करके इसको इंक्रीज करते जाना है, लेकिन मार्केट में सर्वाइव करते हुए आपको आगे बढ़ना है। ड्रॉ डाउन में मत चले जाइएगा। ड्रॉ डाउन में पता है कब जाएंगे आप, जब आपका ये वैलिड स्टॉप लॉस नहीं होगा। जैसे मैंने यहाँ पे देखा, मैंने यहाँ पे सेलिंग क्यों नहीं किया, मुझे पता था कि मेरे यहाँ पे वैलिड स्टॉप लॉस नहीं है, बड़ा स्टॉप लॉस मैं क्यों दूंगा। एंड अगर लॉजिकल जगह में स्क्वायर ऑफ नहीं करेंगे ना तो आप इस तरीके से मार्केट में कभी भी सस्टेन नहीं कर पाएंगे, पूरा ग्रीन में आप नहीं जा सकते हैं। वैसे मैं कभी भी अपना पीएनएल दिखाता नहीं हूँ, जरूरी नहीं है कि आपको कुछ भी ट्रूली सिखाने के लिए प्रूफ देते रहना पड़ेगा। अब जो लोग भी दिखाते हैं उनको दिखाना बहुत ज्यादा जरूरी होता होगा, नहीं दिखाएंगे तो लोग कैसे उन पर यकीन करेंगे। लेकिन जो मार्केट को ट्रूली सिखाते हैं ना, उनके सिखाने के तरीके से ही लोग समझ जाते हैं कि कौन सा चीज मार्केट में काम कर रहा है एंड कौन सा चीज मार्केट में काम नहीं कर रहा है। एंड जो लोग भी ट्रूली सीखने के लिए आते हैं ना, उसको प्रूफ की जरूरत नहीं होती है, वो अपने आप को इम्प्रूव करते जाते हैं हमेशा। एंड ये चीज मुझे पता है कि मैं जो भी चीज आप लोगों को सिखाता हूँ वो एक वैलिड चीज है एंड एक सही डायरेक्शन में आप लोगों को मैं लेके जा रहा हूँ। जिनको भी साथ चलना है वो साथ चल सकते हैं, जिनको यकीन नहीं है वो हमेशा डाउट में ही रहे एंड सीखने वाले लोग सीख के ट्रेडर बन जाएंगे।